नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। इंदौर में पिछले कुछ दिनों में कुछ ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जिसमें गुंडों और अपराधियों तत्वों के हौसले बुलंद नजर आए हैं, जिसके बाद आज मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan ने सुबह इंदौर के प्रशासनिक और पुलिस अधिकारियों के साथ शहर की कानून व्यवस्था की समीक्षा बैठक की, जिसमें कुछ अहम फैसले लिए गए हैं। CM shivraj Indore की कानून व्यवस्था को लेकर सख्त नजर आए। उन्होंने बैठक में कड़े निर्देश जारी कर दिए। सीएम ने कहा कि गुंडे, बदमाश और असामाजिक तत्वों पर कठोरतम कार्रवाई जल्द से जल्द होनी चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि गुंडे बदमाशों में पुलिस का खौफ होना चाहिए, क्योंकि आम जनता में पुलिस पर विश्वास होना जरूरी है। CM shivraj ने कहा कि सार्वजनिक स्थानों पर शराब पीने और नशा करने जैसी गतिविधियों को बर्दाश्त कतई नहीं किया जाएगा। इस प्रकार की गतिविधियों में लिप्त व्यक्तियों पर तुरंत से तुरंत कार्रवाई की जाएगी। सीएम ने कहा कि शहर की कानून व्यवस्था पूरी तरह से बनी रहे, इसके लिए जो भी जरूरी प्रयास हों उठाए जाएं। इसके अलावा उन्होंने हाल ही में इंदौर शहर में हुई घटनाओं को लेकर भी संज्ञान लिया है, क्योंकि कुछ दिनों पहले इंदौर में मकानों पर बिकाऊ और पलायन को लेकर पोस्टर लगे थे, जबकि एक घटना को लेकर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं पर भी पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया था। बैठक में डीजीपी सुधीर सक्सेना, एडीजी आदर्श कटियार, सीएम मुख्यमंत्री मनीष रस्तोगी, ओएसडी मुख्यमंत्री आशुमान सिंह सहित अन्य अधिकारी भोपाल जुड़े से साफ साफ तौर पर इंदौर पुलिस कमिश्नर भी तमाम लोग वहां पर मौजूद रहे, यहां तक कि कलेक्टर वहां पे मौजूद रहे, जिला प्रशासन के अधिकारी वर्चुअली वहां जुड़े रहे। लेकिन बैठक में मुख्यमंत्री ने जिले की कानून व्यवस्था जिस तरीके से समीक्षा की उसको लेकर नजर आया कि मुख्यमंत्री जिस तरीके से नजर आ रहे थे कि कानून व्यवस्था को सख्ती से लोगों के जहन में, खासतौर पर बदमाश और अपराधियों के जहन में खौफ पैदा करने वाली बात बार-बार दोहराई जा रही है। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश भी इस तरीके से गुंडे बदमाशों के लिए दे दिए कि कोई भी कार्रवाई में कमी नहीं रहनी चाहिए। बदमाश और गुंडों के लिए एक साफ तौर पर कोई भी दया धर्म उनके जहन में नहीं आना चाहिए। जो गलत कर रहा है उसको साफ तौर पर पुलिस आड़े हाथों ले और शराब पीने वाले, नशा वालों के लिए भी तमाम तरीके की बातें shivraj singh chauhan ने कही हैं। इस प्रकार के साफ तौर पर गतिविधियों को लेकर shivraj singh chauhan बोलते हुए नजर आए। लेकिन इस पर अब सवाल खड़े होते हैं कि वो अचानक से shivraj singh chauhan ने कानून व्यवस्था पर ये मीटिंग बुलाना, इस तरीके से निर्देश देना, इसके पीछे की वजह साफ तौर पर लोग ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके से चुनाव भी नजदीक है, दूसरी ओर इलाके में और पूरे राज्य में जिस तरीके की चीजें सामने आ रही हैं उसको लेकर इस तरीके की बैठकें करना और अभी नहीं बार बार करना shivraj singh chauhan के लिए कुछ नया नहीं है। वो बार बार जनता के समक्ष जो है वो अपनी बातें रखते भी हैं और जनता से तमाम तरीके की समस्याओं को पूछते भी हैं। लेकिन ये सबसे बड़ा अच्छा तरीका shivraj singh chauhan का लोगों को नजर आया कि उन्होंने पुलिस कर्मियों को समझाया किस तरीके से लोगों से, अपराधियों से डील करना है और लोगों के, आम जनता के जो जहन में एक तरीके का विश्वास पैदा करना है। ये विश्वास सिर्फ विश्वास नहीं है, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए भी एक बहुत बड़ी साफ तौर पर पहल वाला विश्वास नजर आ रहा है। इस वीडियो तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें India News. धन्यवाद।